हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे एक बहुत ही यूनिक सी रेसिपी aalu ka paratha, जिसको मैंने एकदम डिफरेंट स्टाइल में तैयार किया है। जब आप इसको खाएँगे तो ढाबा स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल सभी को भूल जाएँगे और आज के बाद आपकी किचन में यही aalu ka paratha बनने वाला है। इसको हम सर्व करेंगे इंस्टेंट मिर्च का अचार, बटर, लच्छेदार प्याज और साथ में दही, जो इसको और भी ज़्यादा लाजवाब बनाता है। इसको बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों। स्टेप बाय स्टेप वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखिएगा। तो आइए दोस्तों, हम इसको बनाना शुरू कर लेते हैं। aalu ka paratha बनाने के लिए हमें चाहिए गेहूँ का आटा। इसमें हमने स्वादानुसार नमक को ऐड कर लिया और अच्छे से मिक्स कर लिया है। दो छोटे चम्मच हम इसमें कुकिंग ऑयल को ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा भी हमें इसमें कुकिंग ऑयल को ऐड नहीं करना है दोस्तों, बस थोड़ा सा ही करना है। अब इस ऑयल को हमें हाथ से ही आटे के साथ मिक्स कर लेना है और अच्छे से मिक्स करना है। अब इस आटे को हम हल्के गुनगुने पानी के साथ गूंथेंगे दोस्तों, और आटा हमें बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रखना है, हल्का सा हम सॉफ्ट ही आटे को गूंदेंगे, जिससे कि हमें पराठा भरते समय आसानी होगी और हमारे पराठे फटेंगे भी नहीं। अब इसको हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। तो आइए दोस्तों, हम चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया और सबसे पहले इसमें हम ऐड करेंगे जीरा। थोड़ी सी हम इसमें हींग को ऐड करेंगे। बारीक कटी हुई हम इसमें हरी मिर्च को ऐड करेंगे। दोस्तों वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिएगा, एकदम डिफरेंट रेसिपी है ये। एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर को ऐड करेंगे और आधा चम्मच इसमें हम दरदरा कुटा हुआ सौंफ पाउडर को ऐड करेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच चाट मसाला। आप चाहें तो यहाँ पे अमचूर पाउडर को भी ऐड कर सकती हैं और आधा चम्मच ही हम इसमें मिर्च पाउडर को भी ऐड करेंगे। मिर्च पाउडर भी हम इसमें हल्की दरदरी कुटी हुई ऐड करेंगे दोस्तों और अच्छे से हमें इनको मिक्स करना है। यहाँ पे मीडियम आंच पे हम इसको भूनेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे दोस्तों एक चम्मच बेसन। बेसन को हम अच्छे से इसके साथ भूनेंगे। ये सभी चीज़ें भूनते समय हम आंच को मीडियम लो फ्लेम पे रखेंगे, तभी भूनेंगे। हमारे ये जो मसाले हैं दोस्तों बिल्कुल भी जलने नहीं चाहिए। और अब इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे। एक चम्मच हमने यहाँ पे अपना घर का बना हुआ गरम मसाला इसमें ऐड कर लिया है। आप चाहें तो कोई सा भी गरम मसाला इसमें ऐड कर सकती हैं। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, अच्छे से मसाला भुन चुका है। अब इसमें हम कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके ऐड करेंगे।
मिक्स कर लेंगे इसको और अब इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। ये जो प्याज है दोस्तों, हमने एकदम पतले पतले स्लाइस में कट करके रखा हुआ है। इसको भी हम मसाले के साथ ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे इसको अच्छे से। अब इसमें हम स्वादानुसार नमक को ऐड करेंगे, जिससे कि ये जो प्याज है वो भी अच्छे से नमक के साथ सॉफ्ट हो जाएगी। तो हम यहाँ पे नमक को ऐड करेंगे। और अब इसमें हम खूब सारा धनिया ऐड करेंगे। सबसे लास्ट में हमें धनिया को ऐड करना है और इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो आइए दोस्तों, हम चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। और ये देखिए दोस्तों, हमने उबले हुए आलूओं को कद्दूकस करके रख लिया है। आलूओं को हमें अच्छे से मैश करके पहले से ही रख लेना है। और जो अभी हमने मसाला तैयार किया था, जैसे ही हल्का सा ठंडा हो जाएगा, हम आलूओं के साथ सभी मसालों को ऐड कर लेंगे। एक साथ ही ये सारे मसाले को हम इसमें ऐड कर लेते हैं और चम्मच से हमें इस मसाले को आलूओं के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हम यहाँ पे आलूओं के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अच्छे से हमने आलूओं के साथ मसालों को ऐड कर लिया है, ये देखिए। और अब हम इस मसाले को रख देते हैं एक साइड में। तो आइए दोस्तों, हम चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। एक पैन में हम एक चम्मच तेल को गर्म करेंगे, उसमें हम हरी मिर्च को ऐड करेंगे। हरी मिर्च में बीच से कट लगा लेंगे, जिससे मिर्च गर्म होते समय फटेगी भी नहीं। स्वादानुसार इसमें हम नमक को ऐड करेंगे और दो छोटे चम्मच हम इसमें देसी वाला सिरका ऐड करेंगे, विनेगर ऐड करेंगे। यदि आपके पास ये वाला विनेगर नहीं है तो आप इसमें वाइट विनेगर को भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन ये जो देसी वाला सिरका होता है दोस्तों, इसका एकदम डिफरेंट स्वाद आता है इसमें। और अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। हम यहाँ पे इंस्टेंट मिर्च का अचार तैयार कर रहे हैं, जो पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। बहुत थोड़ी सी हमने यहाँ पे सौंफ पाउडर को ऐड किया, थोड़ा सा धनिया पाउडर को ऐड करेंगे यहाँ पे। और अब इसमें हम बहुत थोड़ा सा अमचूर पाउडर को भी ऐड करेंगे दोस्तों। और इसको तब तक आंच पे रखेंगे जब तक ये मिर्च हल्की सी सॉफ्ट नहीं हो जाती। और सबसे लास्ट में हम इसमें नींबू को भी ऐड करेंगे। तो तैयार है खट्टा चटपटा मिर्च का अचार। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमने लिया है सरसों का तेल, जिसको धुआं उठने तक पहले हमने अच्छे से गर्म किया और अब हमने इसको ठंडा करके रख लिया है। इसी सरसों के तेल से हम पराठों को सेंकने वाले हैं दोस्तों।
जब हम सरसों के तेल से पराठा को सेकते हैं तो एकदम अलग स्वाद आता है दोस्तों। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब हम पराठों को भर के रखेंगे। इस तरीके से हम एक लोई लेंगे, उसको फैला लेते हैं और जो हमने स्टफिंग तैयार की है उसको हम अच्छे से भरेंगे पराठों के अंदर। और इस तरीके से हम दबाते हुए इसको बंद कर देंगे, जिससे कि ये बेलते समय फटेगा भी नहीं। दोस्तों, जब हमारा आटा सॉफ्ट होता है तो पराठा बिल्कुल भी नहीं फटता। जब भी हम कोई स्टफिंग वाली चीज़ बनाते हैं तो आटे को हमें हमेशा सॉफ्ट ही गूंथना चाहिए। और अब इसको हम फटाफट से सेकना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे तवे को हमने पहले अच्छे से गर्म कर लिया है और अब इसमें हम पराठों को सेक लेते हैं। तो दोनों साइड से हम तेल को लगाएँगे दोस्तों और अच्छे से पराठे को सेकना है। हल्के हाथ से दबाते हुए हम पराठों को सेकेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, पराठा कितनी अच्छी तरीके से फूल चुका है, बहुत ही प्यारा कलर आ चुका है इसमें। इसी तरीके से हम सारे पराठों को सेके रखेंगे। तो आइए दोस्तों, हम फटाफट से इसकी प्लेटिंग करेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, तैयार है आलू का पराठा। है ना एकदम अलग रेसिपी। मिर्च के साथ, बटर के साथ, दही के साथ ये इतना लाजवाब लगता है। आप लोग इसको ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। दोस्तों, मेरी रेसिपीज़ अगर आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसी ही नई नई रेसिपी लेकर हम आते रहेंगे। तब तक के लिए थैंक यू.